नमस्कार दोस्तों, ONO Study में मैं आपका स्वागत करता हूँ। मैं हूँ घनश्याम और जो कि मैं आप लोगों को ज्योग्राफी पढ़ा हूँ। दो क्लास मेरी ऑलरेडी हो चुकी है, थर्ड क्लास है मेरी। तो जो हम आज लोग स्टडी करेंगे, जो मैं आपको पढ़ाऊँगा, उसका उस टॉपिक का नाम होगा प्रेशर बेल्ट होगा, राइट। जिसका हमने पहले आ, क्लास लिया था उसमें दो हमने आ, क्लास जो पूरी की, उसमें जो कि लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड के बारे में हमने देखा कि किस तरह से वो काम करता है, टाइम डेट क्लाइमेट वो जो है कि वेजिटेशन के बारे में हम लोगों ने देखा। तो अगर उस चीज़ को आप आसानी से अगर समझे हैं तो आज जो मैं प्रेशर बेल्ट पढ़ाने जा रहा हूँ उसको और आसानी होगी आप लोगों को समझने के लिए। तो एक चीज़ हमेशा याद रखना, कुछ स्टार्ट करने से पहले हम डेली एक कोड आपको यूज करेंगे जिसमें कहते हैं टूटने लगे हौसला तो याद रखना, बिना मेहनत के तक तो ताज नहीं मिलता। ढूंढ लेते हैं अंधेरों में मंजिल, जुगनू किसी रोशनी का मोहताज नहीं होता। तो एक चीज़ देखिएगा, हम ऐसे हैं कि हमें सीखने के लिए बहुत कुछ है, खोने के लिए हमें कुछ नहीं है, राइट। तो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, डेडिकेशन और परजिवेशन, ओके, ये दो वर्ड्स जो कंपटीशन की लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। लोगों का जीवन बीत जाता है कंपटीशन देने के लिए। अगर मैं आपसे कहूँ कि अगर आप ट्वेंटी ईयर में, ट्वेंटी ईयर में अगर आप अपना यूजी या फिर पीजी कंप्लीट करते हैं तो आपके पास ऑलमोस्ट अगर मैं कहूँ जितनी जीवन आपने जीरो से लेकर के ट्वेंटी ईयर आपने जो आ, बिताया है, इनमें जो twenty year of coming plus होगा, मतलब जब आप फोर्टी ईयर में पहुँचेंगे तब तक के चांसेस होते हैं जो है कि आप कंपटीशन दे सकते हैं, राइट। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप चालीस साल तक तैयारी करिए, लेकिन इतना मैं ज़रूर कहूँगा अगर आप ऑलमोस्ट अगर डेडिकेशन के साथ छः से लेकर के अगर आठ महीने अगर आप डेडिकेशन के साथ अपना आप फुल पोटेंशियल देते हैं तो एग्ज़ाम निकले ना निकले ये तो मैं नहीं कर सकता, लेकिन इतना मैं ज़रूर करता हूँ जब एग्ज़ाम हॉल में बैठेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल अदर लोगों से बहुत अच्छा होगा। एग्ज़ाम एकेडमी और जब एकेडमी से हम बाहर आते हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बहुत डिफरेंट होता है। डिफरेंट इसलिए होता है कि वो सारी चीज़ें जो एकेडमी में पूछी जाती है वो बुक से रिलेटेड होती हैं, आपको कहीं ना कहीं डायरेक्ट डायरेक्टली ही क्लास में जो कि बुक्स में मिल जाती है। बट एक चीज़ जो कंपटीशन की लाइफ में इम्पोर्टेंट है, इनमें हमेशा यही एग्जामिनर का पॉइंट ऑफ व्यू होता है, हमेशा ऑब्जेक्टिव होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को हम एलिमिनेट करें। अगर मैं एग्जांपल के लिए लूँ, मुझे याद है कि आ, किसी स्टेट का जो कि वैकेंसी आई हुई थी, ऑलमोस्ट हंड्रेड सीट थी, उसमें लोगों का कहना था कि more than ten lakh, right, more than ten lakh के ऊपर जो है कि आप उसमें स्टूडेंट अपीयर हुए थे। एक बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं, अगर दस लाख हैं तो दस लाख में अगर सौ लोगों को सिलेक्ट करना तो परसेंटेज लेवल जो सिलेक्शन का रेशियो है वो कितना होगा, मतलब जीरो पॉइंट समथिंग के आसपास जो कि आपका होगा। मैं एक चीज़ और लास्ट में कहूँगा, उसके बाद मैं अपने लेक्चर पे आऊँगा कि अगर आप डेली ONO Study का कोर्स फॉलो कर रहे हैं तो मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि आप नहीं सक्सेस होंगे, राइट। तो ये चीज़ जो कि हमारा मोटिवेशन का एक लाइन रहा है। और इसके बाद हम जो आज का आ, क्लास ले लेने जा रहे हैं, तो एक चीज़ मैं आपसे बता दूं कि डेली जो भी मैं नया टॉपिक लूँगा और जो प्रीवियस ईयर का क्लास लिया हूँ उसको जो है कि मैं डेली रिवाइज करते रहूँगा, क्योंकि आपको वो चीज़ें हमेशा रिवीजन में रहे। रिवीजन ही सबसे इम्पोर्टेंट, जो सिलेक्शन का जो मेन एक की होता है उसमें तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रखती हैं। तीन चीज़ें जो वो होती हैं, पहली बात तो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर आपके पास होना चाहिए। दूसरा चीज़ सिलेबस, जिस एग्जाम का आप प्रिपरेशन कर रहे हैं उसका सिलेबस आपके पास होना चाहिए। और revision, revision again and again, right, again and again, कितनी बार आप रिवीजन कर सकते हो, कितनी स्पीड, ठीक है, राइट, स्पीड क्या है आपकी रिवीजन करने की। लास्ट में जैसे अगर मैं बात कहूँ यूपीएससी के लिए, यूपीएससी में जो इंडियन सिविल से इंडियन इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस जिसको आईएएस बोलते हैं, बहुत से जो serious candidate, just not talking about the all over the competitor, बस ओनली जो those people the appear in last couples of the year, उनकी मैं बात कर रहा हूँ। अगर उनकी मैं बात करूँ तो उनके पास इतनी पोटेंशियल होती है कि दो दिन में दो दिन में चार से पाँच जो रेफरेंस बुक होती है उसको वो रिवीजन कर लेते हैं। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि आप कितना तेज़ से पढ़ते हैं। और एक बात और मैं आपको बता दूं कि एग्जाम में जब हम जाते हैं यूपीएससी का ऑलमोस्ट जो कि फिफ्टी पेजेस की जो कि उनकी बुकलेट होती है, आप एक बात समझ सकते हैं कि हम 120 मिनट्स होते हैं हमारे पास ऑलमोस्ट प्रीलिम्स के लिए, और उसमें जो कि हमें 50 पेजेस पढ़ने होते हैं, और एक पेजेस में अगर मैं ऑलमोस्ट लूँ तो मोर देन टू हंड्रेड वर्ड्स होते होंगे। आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि एक मिनट में कितने वर्ड्स को पढ़ना पड़ता है और उसको माइंड में प्रोसेस करना पड़ता है और उस क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है, राइट। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि पढ़ने की स्पीड बहुत तेज़ होनी चाहिए और उसी बेसिस पे मैं जो पढ़ा रहा हूँ और बहुत तेज़ी से मैं रिवाइज और पढ़ाते चलूँगा आपको, राइट। ये चीज़ें हो गई हमारी जो है कि जो एक बैकग्राउंड हो गया। और हम जब अब आज आगे पढ़ने जाएंगे तो उस टॉपिक का नाम होगा, जैसा कि हमने कहा कि आज उसका टॉपिक का नाम है प्रेशर बेल्ट। एक चीज़ मैं और आपसे बता दूं कि इन कमिंग डे में मैं एक ऐसा जितना भी मैं स्टडी करा रहा हूँ उसका एक मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, उसमें केवल केवल प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर होंगे और उसमें मैं आ, कुछ ट्रिक बताऊंगा जिसको मास्टर ट्रिक बोलते हैं। मास्टर ट्रिक का मतलब ये चीज़ होता है कि यूपीएससी में जब क्वेश्चंस बनते हैं तो एग्जामिनर का ये मतलब पॉइंट ऑफ व्यू होता है कि कितने लोगों को किस तरह से एलिमिनेट करे, ना कि इतना करें कि उनको इंक्लूड करे। तो उसमें कुछ की वर्ड्स होते हैं, कुछ डाटा फैक्ट्स, कुछ लॉजिक होती है, उस हिसाब पे वो ही उस हिसाब से क्वेश्चन को करेक्ट या इनकरेक्ट किया जाता है। और मैं वो अलग से एक सीरीज चलाने वाला हूँ कमिंग डे में। तो आज हम आते हैं जो हमें पढ़ना है प्रेशर बेल्ट। अरे तो प्रेशर बेल्ट जो पढ़ना है तो इससे पहले मैं अपना जो प्रीवियस की क्लास रही उसको जैसे कि हम रिवीजन करें, बस दो मिनट लगेगा। लॉन्गिट्यूड लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड, राइट। लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड की हमने बात की थी। लॉन्गिट्यूड में अगर हमने देखा था date, date and time, right, date and time रही। और इसके बारे में अगर हम लैटिट्यूड के बारे में अगर बात करें तो इसमें जो है कि क्लाइमेट, क्लाइमेट एंड वेदर, मैं आपको जब डीप में जाएंगे तो इसका क्लाइमेट और वेदर का मतलब भी समझाऊंगा जब क्लाइमेटोलॉजी पढ़ेंगे, राइट। और हम उसी पे रास्ते पे अब चल रहे हैं, क्लाइमेटोलॉजी बहुत नज़दीक है जो कि हम अब पढ़ने वाले हैं। तो ये चीज़ हमने पढ़ा और ये चीज़ पढ़ा कि जो लैटिट्यूड होता है, अगर हम दूसरा पेज लेते हैं तो लैटिट्यूड का अगर हम लॉन्गिट्यूड, लॉन्गिट्यूड का अगर हम देखें तो वो मैप कुछ ऐसे हम अर्थ का बना करके ऐसे किए थे, इसको लैटिट्यूड, लैटिट्यूड बोलते और इसको जो है कि हम लॉन्गिट्यूड बोले थे। लॉन्गिट्यूड जीरो डिग्री पे अगर हम इधर जाते तो वेस्ट बोलते, इधर जाते तो ईस्ट बोलते, और इधर प्लस डेट या टाइम होता है, इधर, इधर जो है कि सॉरी, इधर जो है कि इधर जो है कि हम वेस्ट है, इधर जो है कि हम माइनस का मार्क लेते हैं। जाहिर सी बात है। दूसरी बात हम देखे थे कि जो इनकी लेंथ और स्पेस होता है, सबसे ज़्यादा स्पेस यहाँ पे होती है और सबसे कम या फिर जीरो जो कि इनकी यहाँ पे होती है। दूसरा जो हमारा पेज रहा है उसमें जो कि हम लैटिट्यूड के बारे में पढ़े थे, उसमें जो लैटिट्यूड के पढ़े बारे में पढ़े थे, लैटिट्यूड पढ़े थे जो जीरो डिग्री यहाँ पे था। इसके हम इधर जाते हैं तो इसको नॉर्थ बोलते हैं, अगर इस साइड नीचे की तरफ आते हैं तो इसको साउथ बोलते हैं, नॉर्थ एंड द साउथ. दूसरी चीज़ है हम इसको इस तरह से हम डिवाइड करते हैं और इनके बीच की जो दूरी होती है, इनके बीच की जो दूरी होती है वो ऑलमोस्ट कॉमन होती है, ऑलमोस्ट कॉमन होती है, ऑलमोस्ट नहीं हमेशा कॉमन ही होती है। बट इनकी जो लेंथ होती है मतलब ईस्ट से वेस्ट सबसे जो, जो छोटी होती है यहाँ आपका नॉर्थ पोल पे होगा या फिर साउथ पोल पे होगा, लेकिन सबसे हाईएस्ट जो होगा ये यहाँ पे होगा जीरो डिग्री, जिसको हम कहते हैं <clears throat> equator, sorry for the disturbance, इसको जो है कि हम ये, ये बराबर करते हैं। तो लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड के बारे में हमने जाना और अब हम जो रिवीजन कर लिए, रिवीजन हमारा जो प्रीवियस ईयर की क्लास रही उसको हमने आ, देखा। और जो अब हम आज की क्लास जिसको हम कह रहे हैं कि हम जो कि प्रेशर बेल्ट पढ़ने जा रहे हैं, राइट। प्रेशर बेल्ट पढ़ेंगे तो उससे एक चीज़ हम बता दें आपको, एक सेकेंड, प्रेशर बेल्ट आप ये देख सकते हैं जो कि ऐसा ही कुछ प्रेशर बेल्ट बना हुआ है। प्रेशर बेल्ट को अगर आप ध्यान से देखें लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड के बारे में जो आपने पढ़ा होगा तो एक चीज़ यहाँ पे देखिएगा, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। ये आप देख सकते हैं कि इस तरह से कुछ बना हुआ है मैप, राइट, इस तरह से मैप बना हुआ है और डायग्राम है ये। अब बहुत आसानी से समझिएगा और थोड़ा सा भी अगर कंसंट्रेशन आगे या पीछे हुआ तो प्रेशर बेल्ट पूरा जो कि गायब हो जाएगा आपका। इसमें जो मैंने अगर प्रेशर बेल्ट की बात की, जिसको pressure belt, right, pressure belt ये रही है, तो इसके अगर हम देखें तो पहली बात तो हमारे दिमाग में प्रेशर बेल्ट का मतलब क्या है। प्रेशर बेल्ट का मतलब ये हो गया, ये मतलब कितना एटमॉस्फेयर में प्रेशर है, और प्रेशर वो दो चीज़ों पे डिपेंड डिपेंड करता है, ठीक है, टेम्परेचर राइट, टेम्परेचर और रेन, राइट, एक चीज़ देखिएगा। और टेम्परेचर प्रेशर जो कि टाइप्स क्या होते हैं, इसके टाइप्स जो होती है ये दो तरह की होती है, टू टाइप्स होता है, एक हाई प्रेशर होता है और दूसरा लो प्रेशर होता है। निम्न उच्च दाब और उच्च वायु दाब होता है, इसका हिंदी में बोलते हैं, दो तरह से होती है। दूसरी चीज़ ये हो गई टेम्परेचर और प्रेशर, राइट। टेम्परेचर और प्रेशर इनवर्स रिलेशन होता है इनका। इनवर्स का मतलब ये हो गया कि अगर टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो प्रेशर डिक्रीज होगा, राइट। यही, यही कॉन्सेप्ट है इनवर्स। मतलब हम कुछ फिजिक्स में पढ़ते हैं तो हम ये ऐसे कुछ पढ़ते हैं और ऐसे पढ़ते हैं, ये डिक्रीज हो रहा है, ये बढ़ रहा है, यहाँ पे देख सकते हो आप, ऐसा ही कुछ एक प्रपोर्शन बनता है, राइट। ये हमारा प्रेशर बेल्ट का हम टाइप लिए। दूसरी चीज़ अगर मैं बात करूँ, अगर यहाँ पे आकर के हम थोड़ा सा इसको मैप को ले करके, तो जो विंड्स होती है, जो विंड्स होती है वो ऑलवेज, मतलब इसका मतलब होता है लगभग हमेशा जो फॉलो करती है वो हाई प्रेशर से low pressure, right, low pressure की तरफ मूव करती है। ध्यान से देखिएगा, low pressure, high pressure, low pressure. फिर आपके दिमाग में एक चीज़ और आएगी, अगर यहाँ हाई प्रेशर है तो यहाँ टेम्परेचर क्या होगा, देन इससे टेम्परेचर क्या होगा, ये लेस देन लो प्रेशर, मतलब हाई प्रेशर पे टेम्परेचर कम है और लो प्रेशर पे टेम्परेचर ज़्यादा है। इस बात को कॉन्सेप्ट है, इसको समझिए। अगर ये चीज़ समझ गए हैं, हाई प्रेशर और लो प्रेशर टेम्परेचर का कंडीशन, वो चीज़ हो गई। दूसरी चीज़, जो प्रेशर हम पी से आइडेंटिफाई करते हैं, एक सेकेंड, हम थोड़ा सा चीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं, और हम प्रेशर और यहाँ पे जो प्रेशर है, ये चीज़ देखेंगे कि यहाँ पे प्रेशर ज़्यादा है कि यहाँ पे कम है, टेम्परेचर यहाँ पे कि यहाँ पे। तो जैसा कि हमने यहाँ पे कहा टेम्परेचर बढ़ेगा तो प्रेशर घटेगा, तो ये कुछ ऐसा होता है, प्रेशर ऐसा होता है greater than this place, right. अगर हम और क्लियरिटी में इसको देखने की कोशिश करें, pressure belt टू टाइप्स के होते हैं, high pressure, low pressure, right. जो विंड्स होती है मूव कहाँ से कहाँ करती है, ऐसे करती है, राइट, इस तरह का होता है। टेम्परेचर यहाँ पे कम होगा लेकिन टेम्परेचर यहाँ पे ज़्यादा होगा, मतलब लेस देन। लेकिन जब हम प्रेशर की बात करते हैं, प्रेशर की बात करते हैं तो प्रेशर यहाँ हाई होता है और यहाँ पे कम। इसको एकदम आप आसानी से अगर नोट अपना बना लेते हैं तो ह-, जब मैं आगे पढ़ने जा रहा हूँ तो इस चीज़ को आपको समझ में आएगी। दो तरह का प्रेशर बिल्ट यहाँ पे हाई प्रेशर कर दिए, मतलब टेम्परेचर के अकॉर्डिंग और प्रेशर के अकॉर्डिंग। लेकिन जब हम अर्थ पे आते हैं, जितनी हमारी अर्थ है उसमें ऑलमोस्ट सात प्रेशर बनते हैं, उनमें हाई प्रेशर और लो प्रेशर के नाम से हम जानते हैं। एक चीज़ और देखिएगा आप, इस चीज़ को देखने की कोशिश करिएगा आप, ये हमारा इक्वेटर पड़ता है, राइट, जीरो डिग्री लैटिट्यूड है, राइट, जिसको अक्षांश बोलते हैं, राइट। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हमें लो प्रेशर होता है, राइट। यहाँ पे जो होता है हाई प्रेशर होता है, यहाँ पे फिर लो प्रेशर होता है और यहाँ पे भी हाई प्रेशर होता है। सेम कंडीशन यहाँ पे भी दोहराई जाती है, high pressure, low pressure, high pressure. इसको आप डायग्राम बना लीजिए और इसको मैं एक अपने से खुद बनाने जा रहा हूँ, जिसको आप बहुत कंसंट्रेशन के साथ आप देखिएगा। सेम मैं डायग्राम बनाऊंगा, उसमें थोड़ा सा मैं डिफरेंट टाइप का कुछ ऑब्जेक्टिफाई करूंगा। ये चीज़ें zero degree, thirty degree, sixty five degree और नाइन्टी डिग्री।
Right, zero degree, thirty degree, sixty five degree, ninety degree, zero degree, thirty degree, sixty five degree और नाइन्टी डिग्री। ये हमारा प्रेशर बेल्ट हो गया। अगर हम टोटल कैलकुलेट करने की कोशिश करें कि कितने हमारे प्रेशर बेल्ट हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे low pressure, high pressure, low pressure, high pressure, right. वही चीज़ साउदर्न हेमिस्फीयर में रिपीट होगी, high pressure, low pressure, high pressure, ये चीज़ें हो गई। अब ऐसा क्यों होता है, इस चीज़ को समझने के लिए मैं एक डायग्राम आपको और बताने, मतलब इस चीज़ को मैं इस तरह से करने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे हम जीरो डिग्री मान लेते हैं, इधर हम नॉर्थ मान लेते हैं, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। एक सेकंड मैं थोड़ा सा इसको रेजर कर देता हूँ। यहाँ पे हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर 90 डिग्री, राइट, यहाँ पे हम साउदर्न हेमिस्फीयर 90 डिग्री मान लेते हैं। यहाँ पे 65, 30, 65, 30, 65 डिग्री, 30 डिग्री और 65 डिग्री। ये नॉर्थ है आपका, साउथ है, यहाँ पे जीरो डिग्री है। एक चीज़ और देखिएगा, यहाँ पे जो विंड्स होती है, इसका जो मूवमेंट होता है, अगर यहाँ पे इस चीज़ को आप देखिए, अगर आप लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड को पढ़े होंगे अगर कंसंट्रेशन के साथ, तो ये जो डायरेक्शन बनता है ये north to east, north east to आपका साउथ वेस्ट बन रहा है, राइट। और यहाँ पे जो बन रहा है आपका साउथ ईस्ट टू आपका नॉर्थ वेस्ट के डायरेक्शन में बन रहा है, राइट। अब आपके दिमाग में एक चीज़ और आएगी, ये ऐसा क्यों होता है कि साउदर्न हेमिस्फीयर में इस साइड से चले और जो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज चले और इसमें जो कि एंटी क्लॉकवाइज, राइट। तो मैं एक चीज़ और ले लूँ आपसे, एक नया पेज। तो अगर अर्थ ऐसा ही कुछ है, ये जीरो डिग्री है, बहुत लाइट वेट में मैं लेके चल रहा हूँ। एक कॉन्सेप्ट होता है कॉरियोलिस फोर्स, Ferrel deflection deflection law. इसका मतलब ये है कि नॉर्थ नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में जो विंड्स होती है वो जो है कि क्लॉकवाइज, और जो साउदर्न हेमिस्फेयर में होती है वो एंटी क्लॉकवाइज चलती है। वो ऐसा इसलिए चलती है कि अर्थ का जो रोटो रोटेशन होता है अपने एक्सिस पे, उसके कारण जो विंड्स होती है वो मूव करती है। अगर मैं बात करूं, अगर कोई बंदा आदमी यहाँ से आ रहा है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर से और इक्वेटर की तरफ, या फिर इस ऐसे, या फिर कोई साउदर्न हेमिस्फेयर से इक्वेटर के पास आ रहा है, तो अगर मैं कहूँ कि क्लॉकवाइज घूम रहा है वो, तो वो जाहिर सी बात है कुछ ऐसी मूव करेगी, राइट। अगर साउदर्न हेमिस्फेयर की बात करें तो लेफ्ट हैंड साइड वो कुछ ऐसे मूव करेगी, राइट। मतलब क्या हो गया, इसको हम दो वर्ड्स के नाम से बुलाते हैं, लेफ्ट हैंड साइड या फिर एंटी क्लॉक वाइज बोलने के। मतलब दाहिने बाएं हाथ की तरफ जो कि साउदर्न हेमिस्फेयर में मूव करती है, और राइट हैंड साइड मतलब दाहिने हाथ से की तरफ जो कि नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में, राइट। ये चीज़ जो है कि आपको देखने की बात है, राइट हैंड साइड एंड या फिर क्लॉक वाइज होती है। अगर इसको आप समझ गए, जब हम साइक्लोन का टॉपिक पढ़ेंगे तो उस चीज़ को आप और अच्छे से क्लियरिटी से देख सकते हैं। ये हमारा मैप रहा। तो अगर मैं एक चीज़ और बताऊं कि अगर कोई इक्वेटर से, अगर इक्वेटर से अगर पोल की तरफ जा रहा है तो उसका क्या डायरेक्शन होता, तो यही वाला कॉन्सेप्ट हम इसमें अपनाएंगे। अगर इस साइड करेंगे तो हमारा जो कि राइट हैंड साइड ये है, अगर हम इससे लेते हैं <clears throat> तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड ये होगा। <clears throat> आप देख सकते हैं कि ये भी जो है कि आपका क्लॉकवाइज हो रहा है और ये एंटी क्लॉक हो जाएगा। देख सकते हैं अगर क्लॉक होती है तो कुछ ऐसे ही मूव करती है, ये ऐसे मूव करती है, राइट। अगर इसको हम और आगे ला करके देखें तो ये यही वाला मैप बनता है। ये हमारा जो कि विंड्स का जो मूवमेंट होता है इसको हमने देखने की कोशिश किया। एक बार हम फिर से आपको रिवाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, आप फिर से देखिएगा हमने क्या कहा, कहा कि ये जीरो डिग्री, जीरो डिग्री है। अभी आप ज़्यादा मत सोचिएगा कि डोल्ड्रम क्या होता है, ठीक है, हॉर्स लैटिट्यूड क्या होता है, ये एक लेयर बाय लेयर मैं बताऊंगा। अगर मैं आज ही आपको बता दूंगा तो सारी चीज़ें बर्डन होगी और आपके लिए बहुत मुश्किल होगा कि इन्फॉर्मेशन को होल्ड कर पाएँ, राइट। इस वजह से मैं आपको एक एक स्टेप बाय स्टेप जो कि लेके चल रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे हॉर्स लैटिट्यूड लिखा है, हेडली सेल लिखा हुआ है, ये डोल्ड्रम लिखी हुई है। यहाँ पे मैंने यहाँ पे अरेजर कर दिया थोड़ा सा, एक सेकंड अभी उसको कर दे रहे हैं हाईलाइट। यहाँ देख सकते हैं आप ये हॉर्स लैटिट्यूड लिखा है, हेडली सेल लिखा हुआ है, डोल्ड्रम लिखा हुआ है, राइट। तो ये सारी चीज़ें कोई नई चीज़ नहीं है। अगर मैं फेरल का बात करूं, अगर फेरल का, तो ये पर्सन है, उन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया था कि विंड्स क्यों मूव करती है। यहाँ पे देख सकते हैं फेरल है, नॉर्थ एंड साउथ, हेडली है, उन्होंने भी अपना एक कॉन्सेप्ट दिया था। तो इस चीज़ को अभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं आपको प्रेशर बेल्ट बताने की कोशिश कर रहा हूँ। टोटल कितने प्रेशर बेल्ट हैं? टोटल जो है कि हमारा सेवन, आप देख सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सेवन, सेवन टोटल बेल्ट होता है। लेकिन अगर हम इसको सेपरेट करें कितने हाई प्रेशर और कितने लो प्रेशर बनेंगे, तो आप खुद से मार्क करिए, या अगर कॉन्सेप्ट समझे हैं तो आप देख सकते हैं। हाई प्रेशर एक यहाँ पे है, दो हो गया, तीन हो गया, चार, हाई प्रेशर चार है, और रेस्ट आप कितना बच रहा है लो प्रेशर, जाहिर सी बात है लो प्रेशर तीन बच रहा। टोटल कितने हैं? सेवन बेल्ट है हाई प्रेशर लो। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि कितने लो प्रेशर और कितने हाई प्रेशर बनते हैं, तो एक चीज़ पहली बात तो सेवन टोटल बनेंगे प्रेशर बेल्ट, और उनमें से फोर जो कि हाई प्रेशर और थ्री जो कि लो प्रेशर बनेंगे। दूसरी चीज़, अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो साउदर्न हेमिस्फेयर और नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में जो विंड्स होती है वो किस डायरेक्शन में मूव करती है, तो हमें एक आसानी सी पता है कि वो यहाँ पे क्लॉकवाइज चलेगी और यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज चलेगी। वो क्यों चलेगी? वो कोरियोलिस फोर्स के कारण चलेगी, राइट। कोरियोलिस फोर्स और फेरल डिफ्लेक्शन लॉ। एक चीज़ और मैं बता दूं, जितने भी मेरी इंफॉर्मेशन या फिर जो हमारा डिस्कशन है, वो सारे जो डिस्कशन है, डिस्कशन का जो सोर्स है, पहली बात तो हमारी एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी हमारी बेस्ट है और मैं इसी को एक प्रिंसिपल बेस मान करके आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। दूसरा जो हमारा होगा, हमारी जो रेफरेंस बुक होती है, बहुत से लोग शविंदर सिंह को रेफर करते हैं, बहुत सी महेश बडवाल को करते हैं, डी आर खुल्लर को, तो उसको मैं रेफ़र नहीं कर रहा हूँ, वो बहुत मोटी होती है। हम जीसी लियोन की बहुत पतली सी बुक है, उसको हम पढ़ते हैं, ऑलमोस्ट हंड्रेड पेज के आसपास की होगी। हंड्रेड पेज के आसपास अगर उसको पढ़ना चाहे तो आप कम से कम दस घंटे में उस चीज़ को आप एक बार पढ़ सकते हैं। तो हमारे ये दो जो कि बेसिक होंगे, और जो थर्ड होगा हमारा, थर्ड होगा डिस्कशन का, वो जो कि हमारा इकोनॉमी सर्वे से होगा। उनमें जो कि आप जब सेकंड वॉल्यूम को स्टडी करेंगे तो उनमें जो कि ज्योग्राफी से रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजी या फिर कुछ चीज़ें इनोवेशन होता है तो उस चीज़ को देखें। जैसे प्रीवियस ईयर में पॉपुलेशन को लेकर के किया हुआ था, एस डी जी को लेकर के किया हुआ है। लेकिन हमारा जो मेन सोर्स होगा एन एस सी ई आर टी होगी और इकोनॉमिक सर्वे और गवर्नमेंट का जो गवर्नमेंट का जो रिकॉर्ड होगा और एनुअली जो पब्लिश होता है वहाँ से हम डिस्कस करेंगे, राइट। तो ये चीज़ हमारे डिस्कशन की बात हो गई। अब हम आते हैं एक बार अपनी डिस्कशन को फिर कंटिन्यू करते हैं। ये हमारा प्रेशर बेल्ट हो गया, सेवन हो गया और यहाँ पे हो गया। और जब हम इसको डिस्कस करते हैं तो हम इसको कहते हैं इक्वेटोरियल लो प्रेशर। दूसरी बात होगी इसको सब ट्रॉपिक बोलते हैं, या ट्रॉपिकल जोन बोल देते हैं या इक्वेटोरियल जोन बोल सकते हैं। इसको जो कि हाई प्रेशर या सब ट्रॉपिकल बोल सकते हैं। एक बार मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपको तो आसानी होगी। इक्वेटर, सब ट्रॉपिकल, इसको ट्रॉपिकल भी बोलते हैं, राइट। इक्वेटोरियल को ट्रॉपिकल हुए, सब ट्रॉपिकल बेल्ट, राइट। तो इसको पोलार, पोलार बोलते हैं, राइट। एक चीज और आप ध्यान से देखिएगा, इनका जो डायरेक्शन है इस तरह से है जैसा हमने डिस्कस किया, लेकिन ये जो होते हैं ये पूरे जीरो डिग्री को टच नहीं करते हैं, ये फाइव डिग्री पहले और फाइव डिग्री नॉर्थ साउथ से पहले ही मूव कर जाते हैं, राइट। ये हमारा जो कि प्रेशर बेल्ट है। अगर हम रिवाइज करने की कोशिश करें नया पेज लेकर के, हमने क्या किया, हमने प्रेशर बेल्ट पढ़ा। प्रेशर बेल्ट मतलब high pressure belt and low pressure belt. High pressure कितना है, चार है, और एक कितना है, तीन है, राइट। जो विंड्स होती है उसका जो मोमेंट, ऐसे मोमेंट का वर्ड्स काफ़ी गलत होता है ज्योग्राफी में, और उसको हम यूज करते हैं अगर ज्योग्राफी का प्योर स्टूडेंट है, इसको ब्लो बोलते हैं, ब्लोविंग मतलब मूव करना किस तरह से, जो एक नॉर्मली लोग बोल देते हैं, लेकिन ज्योग्राफी में मूव करना बहुत गलत चीज़ हो जाती है, ये ब्लोइंग बोलते हैं। तो इसका ये हो गया कि अगर हम नॉर्दर्न हेमिस्फेयर और साउदर्न हेमिस्फेयर की बात करते हैं, तो ये जो है कि यहाँ पे क्लॉकवाइज जाती है और यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज मूव करती, मतलब मतलब ये जाती राइट, राइट हैंड साइड जाती है और जो कि ये लेफ्ट हैंड साइड जाती है। एक चीज़ ध्यान देखिएगा, ज्योग्राफी में सबसे अच्छी चीज़ है कि अगर एक चीज़ हो रही है, यहाँ पे देखिएगा जो ब्लोविंग कर रही है विंड्स, अब देखिए अगर हमें पता है कि नॉर्थ हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज या फिर राइट हैंड साइड, तो इसी का सीधा आप उल्टा कर दीजिए, यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड, यहाँ पे राइट है, यहाँ पे लेफ्ट होगा, यहाँ क्लॉक है, एंटी क्लॉकवाइज होगा। अगर इस चीज़ को आप अगर समझे हैं तो साइक्लोन को भी मैं थोड़ा सा आपको हिंट देना चाहूँगा और वहीं पे अपनी आज डिस्कस बंद करूँगा। साइक्लोन, साइक्लोन जिसको हम कहते हैं चक्रवात, किसी भी एग्जाम में ये टॉपिक बहुत फेवर है, फेवरेट है और इसको कहीं ना कहीं पूछता है, जैसे कि चक्रवात जितने आते हैं उनके नाम क्या होते हैं लोग, तो वो ऐसा ही कुछ होता है, ये ऐसी अर्थ होती है और वो ऐसे ब्लो करता है, मतलब ये ऐसे, मतलब क्या है, जो नॉर्मल कंडीशन होती है उसके अपोजिट होता है। इसमें एंटी क्लॉकवाइज ब्लो करता है और इसमें क्लॉकवाइज ब्लो करता है, मतलब लेफ्ट हैंड साइड होता है और ये जो कि राइट हैंड साइड। अगर हम कहें कि anti clock, anti cyclone, anti cyclone, तो इसी को आप उल्टा कर दीजिए, ये ऐसे करके और ये ऐसे होगा, मतलब यहाँ पे क्लॉकवाइज होगा और यहाँ पे जो कि एंटी क्लॉकवाइज होगा। तो ये हमारी आज की डिस्कशन रही। तो आगे हम जब इसको पढ़ेंगे तो इसको हम कंटिन्यू करने की कोशिश करेंगे। प्रेशर बेल्ट जितने हैं उनको क्या-क्या करते हैं, उनमें रीजन क्या होता है कि यहाँ पे हाई प्रेशर बनना, वहाँ पे लो प्रेशर बनता। तो आज के लिए मैं बस यहीं पे अपना, अ, क्लास को, अ, बंद करता हूँ। Thank you, thank you very much the discussion.